A very lovely good morning to all of you. मैं हूं Anuj Mittal and welcome to my channel. Friends, मैं आप लोगों के लिए स्टार्ट कर रहा हूं फिजिक्स क्लास ट्वेल्थ के लिए electric charges and field chapter number 1 के टॉप 100 MCQs cbse term 1 के अकॉर्डिंग। अब आपके एग्जाम में सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे term 1 में, तो मैं आपको इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड के टॉप 100 MCQs यहाँ पर करवा रहा हूँ। ये 100 MCQs आपके लिए 1000 क्वेश्चंस के बराबर होंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर हर क्वेश्चंस के साथ उसका कॉन्सेप्ट क्लियर करता हुआ चलूँगा। तो मेरी कोशिश रहेगी कि ये 100 MCQs आपका जो chapter 1 है इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड, इसको पूरा कवर कर दे। थ्योरी वाइज मैं यहाँ पर पूरे कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर दूंगा, तो आप प्रॉपर अपने नोट्स बनाते रहिए। जो भी मैं पॉइंट को एक्सप्लेन करूँ आप उसके नोट्स बनाइए। और चलिए शुरू करते हैं। Question number 1, the unit of permittivity of free space epsilon naught. यहाँ पर उसने आपसे यूनिट पूछ लिया। बेसिकली वो एसआई यूनिट के बारे में बात कर रहा है कि जो फ्री स्पेस एप्सिलॉन नॉट होता है उसकी यूनिट क्या रहेगी। तो यहाँ पर बेसिकली हम कहाँ से निकालेंगे, हम कूलम्स लॉ से निकालेंगे। कूलम्स लॉ, कूलम्स लॉ किसके लिए वैलिड है, ध्यान रखिएगा। कूलम्स लॉ आपका वैलिड होता है पॉइंट चार्जेस के लिए। ये आपका एक नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि जो कूलम्स लॉ वैलिड होता है ना, वो सिर्फ पॉइंट चार्ज पर ही वैलिड होता है, पॉइंट चार्ज के लिए वैलिड रहेगा। और कूलम्स लॉ होता क्या है कि दो पॉइंट चार्जेस अगर आपके पास हैं, दो पॉइंट चार्जेस हैं अगर आपके पास, और उनके बीच का डिस्टेंस मैं कितना ले लूँ, आर डिस्टेंस मैं ले लेता हूँ, ठीक। एक चार्ज मेरा Q1 है, एक चार्ज मेरा Q2 है, तो इनके बीच में लगने वाला फोर्स कितना होता है, ये हम कूलम्स लॉ से निकालते हैं। फोर्स इज इक्वल टू में 1 अपॉन में 4 pi epsilon naught Q1 Q2 divided by distance का स्क्वायर। ये हमारे पास बेसिकली क्या है, कूलम्स लॉ है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में उसने हमसे क्या पूछा है, उसने हमसे ये जो परमिटिविटी होता है ना, एप्सिलॉन नॉट, परमिटिविटी कि आपका जो मीडियम है, एप्सिलॉन नॉट का मतलब आपका जो मीडियम है वो एयर है, तो वो कितना परमिट कर रहा है चार्जेस को फोर्स लगाने के लिए, फोर्स का जो इंटरेक्शन हो रहा है उसके लिए कितना परमिट करता है एप्सिलॉन नॉट। तो आपको इसकी एसआई यूनिट निकालनी है। तो अब देखिए आपको ये निकालना है ना, तो आप इसे एक साइड ले लीजिए, एप्सिलॉन नॉट ऊपर चला जाएगा और ये जो फोर्स है ये आ जाएगा नीचे। तो ये क्या बन जाएगा, epsilon naught is equal to 1 upon 4 pi, epsilon naught की जगह क्या आ गया, एफ आ गया। एप्सिलॉन नॉट आप ऊपर ले गए ऊपर, और फोर्स को ले आए नीचे, तो 1 अपॉन में 4 पाई एफ Q1 Q2। अब देखिए Q1, Q1 की यूनिट क्या रहती है, Q1, इसको चलिए अभी लिख लेते हैं, Q1 Q2 upon distance का स्क्वायर। अभी मैंने इसको ऐसा लिख लिया सिंपली, एप्सिलॉन नॉट का मेरे पास फॉर्मूला बन गया। मुझे एप्सिलॉन नॉट का एसआई यूनिट निकालनी है तो क्या रहेगी? देखो जो वन अपॉन में फोर पाई है ना, ये तो कांस्टेंट है, ये एक नंबर है और नंबर का कोई एसआई यूनिट नहीं होती, कांस्टेंट नंबर की कोई एसआई यूनिट नहीं होती। तो आपके पास एसआई यूनिट किसकी है? क्यू वन यानी कि चार्ज, इसके लिए आपके पास कूलम है, चार्ज की एसआई यूनिट कूलम होती है। एक नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि चार्ज की एसआई यूनिट क्या होती है? कूलम। क्यू वन ये क्यू टू, इसकी भी क्या रहेगी? कूलम। अपोन में क्या है? अपोन में देखो वन अपॉन फोर पाई, इसकी तो कोई यूनिट नहीं रहेगी, फोर्स की यूनिट रह जाएगी। फोर्स की क्या होती है? फोर्स की होती है न्यूटन, फोर्स की हो जाएगी न्यूटन। और ये क्या है? आर स्क्वायर, मतलब कि डिस्टेंस का स्क्वायर, इन चार्जेस के बीच में डिस्टेंस कितना है, आर का स्क्वायर। डिस्टेंस की यूनिट क्या रहती है? मीटर, तो इसकी यूनिट आ जाएगी मीटर का स्क्वायर, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास मीटर का स्क्वायर। तो हमारे पास एप्सिलॉन नोट की क्या आ गई? एप्सिलॉन नोट, तो ये बन गया कूलम का स्क्वायर पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ये हमारे पास बन गई एसआई यूनिट एप्सिलॉन नोट की। देखिए यहाँ पर मैंने ना कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करता हुआ चल रहा हूँ। ये हंड्रेड क्वेश्चंस की सीरीज आपके लिए वन थाउजेंड क्वेश्चंस के बराबर होगी। हर वीडियो में मैं आपको दस क्वेश्चन सोल्व कराऊंगा, हर वीडियो में दस क्वेश्चंस मैं कराऊंगा, ठीक। तो यहाँ पर एप्सिलॉन नोट का क्या क्या एसआई यूनिट आई? कूलम का स्क्वायर पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ये हमारे पास इसकी एसआई यूनिट, इसको बराबर नहीं लिख सकते हम, बराबर कहना ठीक नहीं रहेगा क्योंकि एप्सिलॉन नोट इसके बराबर नहीं होते, ये इसकी एसआई यूनिट होती है, तो मैं बराबर नहीं डाल रहा, ये बेसिकली उसकी क्या है, एसआई यूनिट है, एसआई यूनिट। तो कूलम का स्क्वायर पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, कूलम का स्क्वायर पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है? सी ऑप्शन यहाँ पर साफ साफ मैच कर रहा है, कूलम का स्क्वायर पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। चेक कर लीजिए एक बार, कूलम का स्क्वायर पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, बिल्कुल ए ऑप्शन मैच नहीं कर रहा क्योंकि यहाँ पर कूलम नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कूलम स्क्वायर होना चाहिए, कूलम दे रखा है। यहाँ पर देखिए कूलम की पावर में माइनस टू है और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर माइनस वन है, यहाँ पर माइनस टू है, तो ये आपके बी डी ए ऑप्शन कट गए, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आपसे क्या पूछा जा सकता है इसी सेम क्वेश्चन में, आपसे पूछा जा सकता है इसका डायमेंशनल फॉर्मूला बताओ, एप्सिलॉन नोट का डायमेंशनल फॉर्मूला भी वो आपसे पूछ सकता है, ठीक। तो हम इस कॉन्सेप्ट को भी क्लियर कर लेते हैं कि एप्सिलॉन नोट का अगर डायमेंशनल फॉर्मूला निकालना पड़ जाए तो कैसे निकालेंगे। देखो हमने एसआई यूनिट तो निकाल ली इसकी, एप्सिलॉन नोट की जो एसआई यूनिट आएगी वो आएगी कूलम का स्क्वायर पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ये इसकी एसआई यूनिट आती है, ये हमारे पास एसआई यूनिट है। अब इसका डायमेंशनल फॉर्मूला कैसे निकालें? डायमेंशनल फॉर्मूले में आपकी फंडामेंटल क्वांटिटीज आती है, डायमेंशनल फॉर्मूले में फंडामेंटल क्वांटिटीज है, सात फंडामेंटल क्वांटिटीज होती है हमारे पास। तो देखिए कूलम, पहला है कूलम, कूलम हमारे पास कोई फंडामेंटल क्वांटिटी नहीं है, हमारे पास इलेक्ट्रिक करंट होती है फंडामेंटल क्वांटिटी। तो हमें ये जो सी है ना सी, इसको रिप्लेस करना पड़ेगा। आप यहाँ से भी देख सकते हो, यहाँ से आपके पास क्या फॉर्मूला आया था, देखो ऊपर, ऊपर फॉर्मूला क्या आया था आपके पास, Q one Q two upon में फोर्स डिस्टेंस का स्क्वायर। मैं इसी से ही डायमेंशनल फॉर्मूला निकाल लेता हूँ। चलिए इसी से ही हम डायमेंशनल फॉर्मूला निकाल लेते हैं। Epsilon naught which is equal to में वन अपॉन में four pi F, one upon में four pi F Q one Q two divided by distance का स्क्वायर। यहाँ से मैं इसका डायमेंशनल फॉर्मूला निकाल लेता हूँ इसी फॉर्मूले से। तो एप्सिलॉन नॉट का ये डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, देखो ये क्यू वन है, Q one Q charge, charge का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है ए टी। कैसे आता है, I is equal to में क्यू डिवाइडेड बाई टी, ये होता है आपके पास फॉर्मूला। तो आई मल्टीप्लाइड बाई टी ये आपके पास क्यू हो जाएगा, और आई के लिए आपके पास डायमेंशनल फॉर्मूला होता है एम्पियर, और टाइम के लिए डायमेंशनल फॉर्मूला होता है आपके पास टी। तो क्यू का डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया ए टी। आपसे एक नंबर में ये भी पूछा जा सकता है कि चार्ज का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है, ए टी। तो यहाँ पर आपके पास दो चार्ज है, दो चार्ज है यानी कि आपके पास क्यू स्क्वायर है, तो आपके पास यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, ए टी का स्क्वायर हो जाएगा, ए टी का स्क्वायर आ जाएगा। क्यों आ जाएगा ए टी का स्क्वायर, क्योंकि दो चार्ज पड़े हुए हैं। इसको मैं हटा देता हूँ, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। अपोन में क्या आ गया, अपोन में देखो फोर पाई, इसका कोई डायमेंशनल फॉर्मूला नहीं है, फोर पाई कांस्टेंट नंबर, इसका कोई डायमेंशनल फॉर्मूला नहीं है। क्या बच गया, फोर्स। फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला याद कीजिए, फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला बहुत जगह पूछा जाता है, बहुत जगह जरूरत पड़ती है। फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला होता है एम वन एल वन और T minus two, M L T minus two. ये क्या है, डिस्टेंस का स्क्वायर, डिस्टेंस का स्क्वायर यानी कि लेंथ का स्क्वायर, एल का स्क्वायर। तो ये हो गया हमारे पास एप्सिलॉन नॉट का क्या बन जाएगा, ये स्क्वायर ब्रैकेट में मैं इसे क्लोज कर रहा हूँ क्योंकि डायमेंशनल फॉर्मूले को स्क्वायर ब्रैकेट में क्लोज किया जाता है। तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर, ऊपर हो गया ये ए का स्क्वायर और यहाँ पे हो जाएगा टी का, क्योंकि होल पावर स्क्वायर पड़ी हुई है। तो ए का स्क्वायर टी का स्क्वायर अपॉन में कितना आ गया, अपॉन में, अपॉन में आ गया एम, ये एल और ये एल टू ये मिलकर क्या बनाएंगे, ये एल थ्री बना देंगे, एल थ्री, और ये क्या है T minus two, T minus two. तो ये एप्सिलॉन नॉट का डायमेंशन फॉर्मूला क्या बन जाएगा, देखो ये एम नीचे वन पड़ा है, ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा, एम माइनस वन हो गया, ठीक है। यहाँ पर देखो ये ए स्क्वायर पड़ा हुआ है, ए स्क्वायर तो ए स्क्वायर हो ले लिया मैंने। ये एल की पावर में थ्री है ना, एल की पावर थ्री ऊपर जाएगा तो क्या होगा, एल की पावर थ्री ऊपर जाकर एल की पावर माइनस थ्री हो जाएगा, एल की पावर माइनस थ्री। और ये टी की पावर टू है, ये टी की पावर में माइनस टू है, तो जब ये ऊपर जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, टी का स्क्वायर, और ये भी क्या बन जाएगा, ऊपर जाके पावर पॉजिटिव हो जाएगी टी का स्क्वायर। तो क्या आ गया डायमेंशनल फॉर्मूला एप्सिलॉन नॉट का, ये आ गया एम माइनस वन। देखो आगे पीछे लिख सकते हो, एम एल टी ए, इनको आगे पीछे लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एम माइनस वन है, ए का स्क्वायर है, एल की पावर में माइनस तीन है और टी की पावर में फोर है, टी की पावर में क्या है, फोर है। तो ये डायमेंशनल फॉर्मूला आ गया जो आपसे एक नंबर में पूछा जा सकता है। थर्टी फाइव मार्क्स का एग्जाम है आपका, थर्टी फाइव मार्क्स का एग्जाम है, तो ये एक क्वेश्चन आपसे ये डायमेंशन फॉर्मूला पूछा जा सकता है। तो हमने एप्सिलॉन नॉट की एसआई यूनिट भी निकाल ली, हमने एप्सिलॉन नॉट का डायमेंशनल फॉर्मूला भी निकाल लिया। तो इस तरह से आप निकालोगे, आप इसे याद नहीं रख सकते, आपको ये एग्जाम में निकालना है। प्रैक्टिस कर रखी होगी, पच्चीस से तीस सेकंड में निकल जाएगा।
चलिए ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, क्या दे दिया देखो, 700 पिको फेराड का एक कैपेसिटर है। पिको, पिको का मतलब होता है 10 की पावर माइनस बारह, ध्यान रखना पिको, माइक्रो होता है माइक्रो 10 की पावर में माइनस छः, ठीक। तो 10 की पावर माइनस सेवन हंड्रेड पिको फेराड का कैपेसिटर है, उसको चार्ज किया गया 50 वोल्ट की बैटरी के साथ। How much electrostatic energy is stored in it. जो कैपेसिटर होता है ना, कैपेसिटर, उसका काम क्या होता है, चार्ज को स्टोर करना, एनर्जी को स्टोर करना। तो कैपेसिटर के अंदर कितनी एनर्जी स्टोर होती है, किसी कैपेसिटर के अंदर कितनी एनर्जी को मैं यू से दिखा रहा हूँ, कितनी एनर्जी स्टोर होती है, हाफ सी वी का स्क्वायर। ये एनर्जी किसी भी कैपेसिटर के अंदर स्टोर हो सकती है। तो सी क्या है उसका कैपेसिटेंस और वी क्या है उसका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो यहाँ पर बस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करो और आंसर निकाल दो। वन बाई टू सी, सी कितना है देखो, कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस कितना दे रखा है, 700 पिको फेराड का कैपेसिटर है। पिको मतलब 10 की power minus twelve, seven hundred multiplied by ten S to power में माइनस ट्वेल्व, ये हो गया। मल्टीप्लाइड बाय बैटरी कितनी दे रखी है, फिफ्टी, फिफ्टी की बैटरी है, तो वोल्टेज, वोल्टेज का स्क्वायर करोगे यानी कि 50 का स्क्वायर करोगे, कर दिया 50 का स्क्वायर, हो गया। तो ये कितना बन गया देखो, one by two multiplied by seven hundred multiplied by ten की पावर में माइनस ट्वेल्व मल्टीप्लाइड बाय फिफ्टी का स्क्वायर, फिफ्टी का स्क्वायर कितना हो जाएगा देखो, 5 का स्क्वायर करोगे 25 और 0 का स्क्वायर करोगे तो ये दो जीरो हो जाएगी, 2500 आ गया। नाउ फर्दर देखते हैं, हाफ मल्टीप्लाइड बाय देखो ये 7 है और ये 25 है, 25 को जब 7 से मल्टीप्लाइड करोगे 175 आएगा, 25 सेवन दा 175, 175 मैंने ऐसे लिख दिया, और ये दो ज़ीरो और ये दो ज़ीरो मिलकर चार ज़ीरो बना देगी, तो ये टेन रेज टू पावर में 4 हो जाएगा। और ये क्या है, 10 की पावर में माइनस बारह पड़ा हुआ है, 10 की पावर में माइनस ट्वेल्व पड़ा हुआ है। ये 2 इससे डिवाइड करेगा 175 से, कितना होगा, टू एट द सिक्सटीन, वन कैरी जाएगा, वन कैरी जाएगा तो टू सेवन द फोर्टीन, फिर वन कैरी जाएगा एटी सेवन पॉइंट फाइव, और ये कितना आ गया ten S to power four, ten S to power minus twelve, ये हो गया टेन एस टू पावर में माइनस एट। अब ये एनर्जी आई है, एनर्जी की यूनिट क्या होती है, एनर्जी की यूनिट होती है जूल, एनर्जी की यूनिट होती है जूल। तो ये मेरे पास आंसर आ गया eighty seven point five multiplied by ten S to power minus eight. देखो एटी सेवन पॉइंट फाइव आया, आंसर में कहीं भी एटी सेवन पॉइंट फाइव नहीं है, आंसर में है एट पॉइंट सेवन, एट पॉइंट सेवन, और ये क्या है 10 की पावर माइनस सेवन। तो मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, ये जो पॉइंट है ये मेरा यहाँ शिफ्ट हो गया, तो क्या बन जाएगा ये एट पॉइंट सेवन फाइव, और ये ten S to power minus eight का क्या बन जाएगा, ये पहले एटी सेवन पॉइंट फाइव था ना, अब एट पॉइंट सेवन लिखा तो ये ten S to power minus seven हो जाएगा, माइनस सेवन जूल। इतनी एनर्जी मेरे पास कैपेसिटर के अंदर स्टोर हो जाएगी। तो eight point seven five into ten S to power minus seven, eight point seven into ten S to power minus seven, B इसका राइट आंसर हो जाएगा।
यहाँ पर मेरे पास राइट आंसर क्या आएगा, B is the right answer. ठीक, तो क्या होता है, क्या सीखा हमने, कैपेसिटर के अंदर कितनी एनर्जी स्टोर होती है, हाफ सी वी का स्क्वायर। ये है हमारा की फॉर्मूला जो इस क्वेश्चन से हमने सीखा है। <coughs> देखो नेक्स्ट, ये है कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर का क्वेश्चन। तो यहाँ से आपके कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर के कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। वो कहता है कैलकुलेट करो capacitance of the capacitor C in the network shown in the figure. ये जो आपको सी दे रखा है ना, सी, इसकी वैल्यू निकालने को वो कह रहा है। और यहाँ पर देखो ये तीन उसने पैरेलल में लगा दिए, पैरेलल में एक दे दिया इसने ट्वेंटी माइक्रोफेराड, दूसरा भी ट्वेंटी माइक्रोफेराड, तीसरा भी ट्वेंटी माइक्रोफेराड। माइक्रो का क्या होता है, माइक्रोफेराड का मतलब दस की पावर में माइनस छः फेराड, ट्वेंटी, ये माइक्रोफेराड का मतलब दस की पावर माइनस छः फेराड हो जाएगा। ठीक है, अब वो क्या कह रहा है, साथ में उसने ये लिख दिया है equivalent capacitance of the combination between P and Q is thirty microfarad. मतलब ये पॉइंट पी है और ये क्यू है, इसका जो टोटल आंसर आएगा ना, टोटल आंसर आएगा वो तीस माइक्रोफेराड आएगा इक्विवेलेंट। मतलब आप इन सबको हटा दो, ये जितना भी लगा हुआ है ना, जितना भी लगा हुआ सारों को हटाओ और एक अकेला थर्टी माइक्रोफेराड का कैपेसिटर लगा दो। यहाँ से जो कॉम्बिनेशन जो निकल के आ रहा है ना वो थर्टी के अराउंड निकल के आ रहा है, वो ये कह रहा है थर्टी ही निकल के आ रहा है। सी की वैल्यू पूछ ली, कैसे करेंगे, देखो पहले तो ये देखो ये पैरेलल में है तीनों के तीनों। कैपेसिटर को पैरेलल में कैसे ऐड करते हैं, डायरेक्ट ऐड करते हैं। कैपेसिटर को पैरेलल में कैसे ऐड करते हैं, डायरेक्ट ऐड करते हैं। कितने हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी ट्वेंटी, सिक्सटी हो गया, सिक्सटी लिखेंगे कैसे, क्या करें, तीनों को हटाओ और एक लगा दो सिक्सटी का। कैसे, ये तो उसने सी दे रखा है, ये तो उसने सी दे रखा है, एक लगा दो सिक्सटी का, तीनों को हटा दिया मैंने, बस ये लगा दिया सिक्सटी का, सिक्सटी माइक्रोफेराड। और ये उसने दे दिया सी, ये पॉइंट कितना दे दिया उसने, ये पॉइंट दे रखा था उसने, ये पॉइंट दे रखा उसने पी और ये पॉइंट दे दिया क्यू, तो ये हो गया पी और ये पॉइंट हो गया क्यू, बस। अब देखो ये किसमें कनेक्टेड है, ये आपस में अब सीरीज में हो गए, ये दोनों के दोनों किसमें कनेक्टेड हो गए, सीरीज में। तो सीरीज में कैसे ऐड होते हैं, रिवर्स, सीरीज में होते हैं रिवर्स ऐड। तो क्या आएगा answer, one by C plus one by sixty, one by C plus one by sixty, ये आएगा नेट कैपेसिटर, नेट कैपेसिटर। और ज़रा देखो नेट उसने दे रखा है थर्टी, ये दे दिया उसने थर्टी, थर्टी माइक्रोफेराड उसने नेट दे दिया। तो जो नेट होता है वो भी रिवर्स में ही लिखना पड़ता है हमें, ऐसे लिखते हैं ना वन अपॉन में सी नेट, या फिर सी इक्विवेलेंट भी लिखते हैं, किसी किसी बुक में क्या लिखते हैं सी इक्विवेलेंट, जैसा कि उसने दे रखा है। तो ये हो जाएगा। तो मुझे इस वन बाई सी की वैल्यू निकालनी है, वन बाई सी, इसको मैं इधर भेज दूंगा तो ये हो जाएगा वन अपॉन में सी ई इक्विवेलेंट, और ये उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का वन बाई सिक्सटी हो जाएगा।
तो ये हो गया one by C which is equal to में वन अपॉन में सी, ई इक्विवेलेंट कितना है, कितना है थर्टी माइक्रोफेराड, थर्टी। तो मैं सिर्फ थर्टी लिख रहा हूँ, माइक्रोफेराड दस की पावर माइनस छः नहीं लगा रहा क्योंकि दूसरा भी जो है ना ये, ये आंसर आया, ये भी माइक्रोफेराड में ही है। ये हो गया माइनस का वन बाई सिक्सटी। बस इसको सोल्व कर लो, सी की वैल्यू निकाल लो यहाँ से। क्या एलसीएम आएगा तीस और साठ का एलसीएम आएगा सिक्सटी। जब इसको इससे डिवाइड करोगे तो टू बन जाएगा, तो यहाँ पर टू आ गया। इसको इससे डिवाइड करोगे वन बन जाएगा, तो यहाँ पर वन आ गया। तो ये कितना हो गया one by C is equal to में वन अपॉन में सिक्सटी। और सी की वैल्यू कितनी आ गई, सी की वैल्यू आ गई सिक्सटी माइक्रोफेराड। सी की वैल्यू आ गई सिक्सटी माइक्रोफेराड। क्वेश्चन खत्म हो गया, क्वेश्चन कंप्लीट, सिक्सटी माइक्रोफेराड। तो यहाँ पर ए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सिक्सटी माइक्रोफेराड। ठीक, तो यहाँ से हमने क्या सीखने को मिला, कैपेसिटर अगर पैरेलल में हो, कैपेसिटर अगर पैरेलल में हो, तीन कैपेसिटर अगर पैरेलल में दे रखे हैं तो वो पैरेलल में है तो डायरेक्ट ऐड कर दो, direct add C one plus C two plus C three, अगर वो किस में कनेक्टेड है, पैरेलल में है। और अगर वो सीरीज़ में कनेक्टेड हो, सीरीज़ में तो रिवर्स में ऐड होंगे, जो आंसर आएगा वन बाई सी, देखो ये यहाँ से सी आएगा, और जो, अ, सीरीज़ में होंगे तो वन अपॉन में सी वन, ये एक नंबर का डायरेक्ट आपसे पू-, अ, ये भी पूछा जा सकता है वन अपॉन में सी वन, क्योंकि कैपेसिटर प्लस टू में ही आया आपके पास, रेसिस्टर तो आपने टेंथ में भी पढ़ा है, कैपेसिटर प्लस टू में आया, तो यहाँ से आपसे एक नंबर का पूछा जा सकता है कि अगर आपके कैपेसिटर सीरीज़ में कनेक्टेड है, सीरीज़ में, तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा, तीन दे रखे हैं, अगर चार दे रखे हैं तो चार लगा दो, सी फोर भी ऐड हो जाएगा, सी फाइव ऐड हो जाएगा अगर पाँच है तो। तो ये हमारा सीरीज़ के लिए फॉर्मूला है, सीरीज़ के लिए, और ये हमारा किसके लिए फॉर्मूला है, this formula for parallel connection. ठीक, तो आपको ये ध्यान में रखना है। चलिए ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। ये जो हन-, हंड्रेड क्वेश्चंस की सीरीज़ है, आपके लगभग हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चंस कवर करवा दूंगा, हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चंस इसी चैप्टर के, ठीक है। और पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट chapter 1 पूरा रिवाइज पूरा का पूरा क्लियर करवा दूंगा। chapter 1 हर वीडियो में आपको दस क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, देखो एक कैपेसिटर है ट्वेंटी माइक्रोफेराड का, उसको चार्ज कर दिया पाँच सौ वोल्ट तक। ओके, एक कैपेसिटर ट्वेंटी माइक्रोफेराड का, उसे हमने कनेक्ट कर दिया पैरेलल में, पैरेलल कनेक्शन किया है किसी दूसरे कैपेसिटर के साथ जिसका कैपेसिटेंस दे रखा है दस माइक्रोफेराड। वो कहता है which is charge to दो सौ वोल्ट, मतलब इस दस माइक्रोफेराड को दो सौ वोल्ट तक, मतलब, अ, दो सौ वोल्ट का उसके पास इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है, ठीक है। और फिर वो कहता है कि आप मुझे कॉमन पोटेंशियल बता दो, कॉमन पोटेंशियल क्या है। देखो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, छोटा सा कॉन्सेप्ट, एक क्वेश्चन अपने आप समझ में आ जाएगा क्या कहना चाहता है।
अगर कोई बॉडी, ध्यान से देखना, अगर कोई बॉडी, एक बॉडी है जो कि 50 डिग्री सेल्सियस पर है और एक बॉडी है 20 डिग्री सेल्सियस पर, टेम्परेचर की बात कर रहा हूँ, टेम्परेचर की आप डेली लाइफ में देखते भी हो, गरम गरम चाय कमरे में रख दो ना ठंडी हो जाती है। तो एक बॉडी अगर 50 डिग्री सेल्सियस पे, एक बॉडी 20 डिग्री सेल्सियस पे, तो क्या होता है, हीट का फ्लो होना शुरू हो जाता है, हीट का फ्लो होता है और हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ हीट फ्लो करती है, हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ हीट फ्लो करती है। और कब तक फ्लो करती रहती है, जब तक दोनों बॉडी का टेम्परेचर सेम नहीं हो जाता। अगर किसी बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा है और दूसरी बॉडी का टेम्परेचर कम है तो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ हीट फ्लो करना शुरू कर देती है और करती रहेगी जब तक दोनों का टेम्परेचर सेम नहीं बन जाता। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर है इलेक्ट्रिसिटी के अंदर। मान लो ये कोई बॉडी 500 वोल्ट पे है, ये 500 वोल्ट पे है और ये बॉडी 200 वोल्ट पे है, 200, तो इसका पोटेंशियल देखो 500 का है, इसका पोटेंशियल 200 का है, तो ये हाई पे है, ये लो पे है, चार्ज का फ्लो होना शुरू हो जाएगा। देखो ये, ये जो क्यू है ना, क्यू, ये मैंने हीट दिखाया, क्यू है हीट यहाँ पर, और यहाँ पर चार्ज फ्लो करना शुरू कर देगा, हाई इलेक्ट्रिक पोटेंशियल से लो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की तरफ चार्ज फ्लो करना शुरू कर देगा। और कब तक करता रहेगा, जब तक दोनों के पोटेंशियल सेम नहीं हो जाते। दोनों के पोटेंशियल सेम कैसे होंगे, इसका तो घटेगा क्योंकि चार्ज इससे जा रहा है और इसका बढ़ना शुरू हो जाएगा, और जब दोनों के बराबर हो जाएंगे चार्ज फ्लो करना बंद कर देगा। तो यही कॉन्सेप्ट है यहाँ पर। यहाँ पर देखो क्या है, उसने कहा है कि एक कैपेसिटर मेरा है 20 माइक्रोफैराड का, तो ठीक है 20 माइक्रोफैराड का एक कैपेसिटर हमने बना दिया। इसका कैपेसिटर कितना है, 20 माइक्रोफैराड, 20 माइक्रोफैराड, ठीक। और इसका जो पोटेंशियल है वो 500 वोल्ट का है, 500 वोल्ट का इसका पोटेंशियल हो गया, ठीक। इसने कहा है कि हमने इसे कनेक्ट कर दिया पैरेलल में, पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। एक दूसरा कैपेसिटर है 10 का, पैरेलल में कनेक्ट कर दो, ये हमने इसके साथ पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। ये कितने का है, ये 10 का है, 10 माइक्रोफैराड का, ठीक है। और इसका जो कैपेसिटी, इसका जो पोटेंशियल है वो 200 वोल्ट का है, 200 वोल्ट का, 200 वोल्ट का इसका पोटेंशियल हो गया, ठीक है। तो वो कहता है कॉमन पोटेंशियल बताओ। कॉमन पोटेंशियल का मतलब क्या हुआ, देखो साफ साफ दिख रहा है यहाँ पर, साफ साफ दिख रहा है। एक का पोटेंशियल कितना है, 500 का, और एक का पोटेंशियल है 200 का। तो साफ सीधी बात है, ये वाला हाई पोटेंशियल पे, ये वाला लो पोटेंशियल पे चार्ज का फ्लो होना शुरू हो जाएगा, चार्ज फ्लो करेगा। मतलब क्या कि इससे चार्ज इसकी तरफ आएगा, इस सर्किट के थ्रू ऐसे आए ऐसे आए, चार्ज फ्लो करना शुरू करेगा। और जब तक दोनों का पोटेंशियल सेम नहीं हो जाता तब तक चार्ज फ्लो करता रहेगा। तो वो जानना चाहता है कॉमन पोटेंशियल कितना होगा।
तो हम कैसे निकालेंगे? फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, देखो Q is equal to में सी वी. ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना कि चार्ज इज इक्वल टू में capacitance multiplied by electric potential के बराबर होता है। आपको वी निकालना है ना, वी, तो आपका जो वी होगा वो क्या हो जाएगा, Q divided by C हो जाएगा। Q divided by C, V is equal to Q divided by C. आपको वी निकालना है तो वी कॉमन पोटेंशियल की बात कर रहा है, तो क्या होगा, ध्यान रखना, जो कॉमन पोटेंशियल होगा, कॉमन पोटेंशियल, कॉमन पोटेंशियल आपका होगा क्यू, क्यू क्या है, ये, ये क्या है, टोटल चार्ज। क्यू क्या रहेगा, टोटल चार्ज। अपोन में क्या आ जाएगा, अपोन में, अपोन में आ जाएगा सी, यानी कि कैपेसिटेंस, यानी कि total capacitance, total charge upon में टोटल कैपेसिटेंस। आपको ये फॉर्मूला ध्यान में रखना है। यहाँ से मैंने फॉर्मूला आपको बता दिया कैसे आया। कॉमन पोटेंशियल किसके बराबर होगा, total charge divided by total capacitance के बराबर होगा। अब बात करेंगे चार्ज कैसे होगा और कैपेसिटेंस कितना होगा। देखो सिंपल सी बात है, कॉमन पोटेंशियल को मैं वी से दिखा देता हूँ, कॉमन पोटेंशियल को वी से, ठीक है। टोटल चार्ज की अगर मैं बात करता हूँ, टोटल चार्ज, एक चार्ज इस पर कैपेसिटर पर होगा, एक चार्ज इस कैपेसिटर पर होगा, सिंपल सी बात है। ये पहले वाला कैपेसिटर है, इस पर मैंने चार्ज मान लिया क्यू वन, और ये दूसरे वाला कैपेसिटर है, इस पर मैंने चार्ज मान लिया क्यू टू। एक पे क्यू वन मान लिया, एक पे क्यू टू मान लिया। अब क्यू वन कितना होगा, क्यू वन मुझे सिंपल सी पता है, C into V, C into V. तो क्यू वन कितना होगा, क्यू वन, क्यू वन हो जाएगा C one into V one. Q one कितना हो जाएगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, क्यू वन हो जाएगा मेरे पास सी वन वी वन। और अगर क्यू टू की बात करूँ, क्यू टू की बात करूँ तो ये हो जाएगा C two V two. Simple सी बात। फर्स्ट वाले पे चार्ज आ गया क्यू वन, जिसको मैंने बोल दिया सी वन वी वन, और दूसरे वाले पे चार्ज आ गया क्यू टू, जिसको मैंने बोल दिया सी टू वी टू। ठीक, टोटल चार्ज कितना होगा, टोटल चार्ज, अगर मैं टोटल चार्ज की बात करूँ, टोटल चार्ज हो जाएगा Q one plus Q two. Total charge हो गया Q one plus Q two. मतलब क्या हुआ, मतलब हुआ क्यू वन कितना है, Q one C one V one, C one V one, और क्यू टू चार्ज कितना है, क्यू टू चार्ज है C two V two, C two V two. बस टोटल चार्ज आ गया। टोटल चार्ज कितना हो गया, देखो यहाँ पे रख दो, टोटल चार्ज आ गया मेरे पास Q one plus Q two, that is C one V one plus C two V two. Total capacitance कितना होगा, टोटल कैपेसिटेंस अगर मैं बात करता हूँ टोटल कैपेसिटेंस की, देखो पैरेलल में ऐड किए गए हैं, ये जो, ये जो ना पैरेलल में जोड़े हैं उसने, पैरेलल में लगा रखा है। पैरेलल में कैपेसिटर्स को ऐड कैसे करते हो, डायरेक्ट ऐड करते हो। अगर इसका कैपेसिटर सी वन है और इसका कैपेसिटर सी टू है तो टोटल कैपेसिटेंस कितना हो जाएगा, C one plus C two. Total capacitance हो जाएगा C one plus C two, ये मेरे पास आ जाएगा। तो ये मेरे पास कॉमन पोटेंशियल का फॉर्मूला बन गया।
क्या बन गया, सिंपल सा C one V one plus C two V two upon में C one plus C two. ये आपके पास डायरेक्ट आ सकता है एक नंबर का क्वेश्चन कि कॉमन पोटेंशियल का क्या फॉर्मूला रहेगा अगर दो कैपेसिटर को पैरेलल में जोड़ दिया जाता है। दो कैपेसिटर को अगर पैरेलल में जोड़ोगे तो कॉमन पोटेंशियल कितना रहेगा, C one V one plus C two V two upon में C one plus C two, ये होगा। तो बस आपको कुछ नहीं करना, आपको पता है सी वन की वैल्यू, ये मेरा फर्स्ट वाला है, सी वन की वैल्यू है ट्वेंटी माइक्रोफैराड, वैल्यू पुट करनी है, सी वन की जगह रख दो ट्वेंटी माइक्रोफैराड, ट्वेंटी, देखो माइक्रो है ना, माइक्रो तो दस की पावर में माइनस छः ले लिया मैंने, दस की पावर में माइनस छः। वी वन की वैल्यू कितनी है, वी वन की वैल्यू वोल्टेज वन, कैपेसिटर का पोटेंशियल कितना है, कैपेसिटर का पोटेंशियल है फाइव हंड्रेड वोल्ट, कैपेसिटर का पोटेंशियल उसने दिया फाइव हंड्रेड वोल्ट, तो लगा दो वैल्यू। ये मेरे पास हो गया सी वन वी वन की वैल्यू मैंने रख दी। अब क्या रखनी है, plus C two V two, यानी कि कैपेसिटर सेकंड, सेकंड कैपेसिटर का कितना है, सेकंड कैपेसिटर का है दस माइक्रोफैराड और ये कितना है दो सौ वोल्ट, दस और दो सौ, ओके तो दस है ना, दस माइक्रो में है, माइक्रो में, और साथ में क्या आ जाएगा दो सौ, ठीक। डिवाइड में क्या हो गया, C one plus C two, C one plus C two कितने कितने के हैं, एक ट्वेंटी का और एक टेन का, एक ट्वेंटी और एक टेन, माइक्रो में है, माइक्रो में, चलो माइक्रो कर लेते हैं, twenty into ten S to power minus six plus एक टेन का है तो ten into ten S to power minus six, ये मैंने वैल्यू पुट कर दी यहाँ पर। ज़रा देखो ten S to power minus six, देखो ये यहाँ पे भी पड़ा है ten S to power minus six, ये यहाँ पे भी पड़ा है ten S to power minus six, ये यहाँ पे भी पड़ा है ten S to power minus six और ये यहाँ पे भी पड़ा है ten S to power minus six. Common ले लो, कॉमन लेके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो v is equal to में ten S to power minus six ऊपर से कॉमन ले लिया, यहाँ से क्या बच गया बीस गुना में पाँच सौ, बीस गुना में पाँच सौ, पाँच सौ का दो से करेंगे हज़ार और एक ज़ीरो है तो दस हज़ार हो जाएगा, दस हज़ार प्लस दस की पावर माइनस सिक्स तो बाहर चला गया, दस को दो सौ से करोगे ये दो हज़ार आ जाएगा, ठीक। चलो अब यहाँ से भी ten S power minus six common आ रहा है तो ten S power minus six common ले लो, ये कितना बच गया ट्वेंटी लिख दो, ये कितना बच गया टेन, क्योंकि ten S power minus six तो बाहर चला गया तो ये बच गया टेन लिख दो, ये कैंसिल हो गया ten S power minus six से ten S power minus six cancel out, तो v is equal to में दस हज़ार में दो सौ ऐड करोगे, यहाँ पे दो सौ नहीं, यहाँ पर एक ज़ीरो रह गई है, हाँ दो सौ प्लस दस, दो सौ प्लस दस ये दो हज़ार हो जाएगा, दो सौ प्लस दस ये दो हज़ार हो गया, तो दस हज़ार और दो हज़ार ये बन गया बारह हज़ार, ट्वेल्व थाउजेंड। और डिवाइड में क्या पड़ा हुआ है, डिवाइड में थर्टी आ गया, थर्टी, तो ज़ीरो से ज़ीरो काट दी, तीन से ये चार पे और दो ज़ीरो आ गई चार सौ, तो V की वैल्यू कितनी आ गई चार सौ वोल्ट। तो ये जो पोटेंशियल आ गया या वोल्टेज जिसको मैं कह दूं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या कॉमन पोटेंशियल जो उसने मुझसे पूछा है, कॉमन पोटेंशियल, Common potential that is equal to में 400 वोल्ट। तो ये मेरा कॉमन पोटेंशियल आ गया 400 वोल्ट। चलिए ऑप्शन में देखते हैं कौन सा है। ऑप्शन में हमारे पास है सी, यहाँ पर C, C is the right answer, 400 volt, बिल्कुल सही, सी ऑप्शन हो गया। तो ये था हमारा question number fourth. Question number fifth देखते हैं। अब देखो क्या दे दिया, तीन कैपेसिटर दे दिए उसने, तीन कैपेसिटर्स, एक की वैल्यू है दो, एक की वैल्यू है तीन और एक की वैल्यू है छः माइक्रोफैराड। ठीक है, इसको कनेक्ट कर दिया सीरीज में, are connected in series, are connected in series to a दस वोल्ट का सोर्स, यानी कि जो बैटरी है यानी जो सेल दे रखा है उसका दस वोल्ट दे दिया है। वो कहता है चार्ज बता दो तीन माइक्रोफैराड वाले कैपेसिटर पे। तो पहले तो उसने तीन कैपेसिटर को सीरीज में लगाया, तो लगा देते हैं तीन कैपेसिटर को सीरीज में। ये पहले वाला कैपेसिटर हो गया, ये दूसरे वाला कैपेसिटर हो गया और ये तीसरे वाला कैपेसिटर हो गया। सीरीज में लगा दिया, सीरीज में ये जोड़ दिया। सीरीज में फ्लो करने के लिए सिर्फ एक ही पाथ होता है चार्ज के पास, करंट के पास सिर्फ एक ही रास्ता है, और इसको जोड़ दिया किसके साथ, एक बैटरी के साथ जोड़ दिया है। ठीक है, चलो एक है दो का, एक है तीन का, एक है छः का। एक दो माइक्रोफैराड, एक तीन माइक्रोफैराड। कैपेसिटर की यूनिट आपसे पूछी जा सकती है कि कैपेसिटर की यूनिट क्या होती है। कैपेसिटर की जो एसआई यूनिट होती है वो फैराड होती है, F A R A D, farad. ठीक, और एक है आपके पास कितने का, दो का, तीन का, and the last one is six microfarad. और उसने क्या कह दिया है, इसे कनेक्ट कर दिया है दस वोल्ट के सोर्स के साथ। तो ये आ गई आपकी दस वोल्ट की बैटरी। सेल होगा, ये तो मैंने सिंपल सेल बनाया, तीन चार सेल जोड़ दे, तीन चार सेल बना दिया जाता, अगर ऐसे बना देता तो वो बैटरी बन जाती। अब एक लगाया तो ये सेल हो गया, उसका हमें कोई इशू नहीं है, उसका कुछ कोई हमारे आंसर पे फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसने क्या पूछ लिया, वो कहता है आप बताओ तीन माइक्रोफैराड वाले पे चार्ज कितना है, तीन माइक्रोफैराड वाले पे। अब देखो सीरीज़ में कनेक्टेड है ना, सीरीज़ में करंट चार्ज सेम रहता है, सीरीज़ में करंट चार्ज सेम रहता है, और जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता है ना वो पैरेलल के केस में सेम रहता है। तो जितना चार्ज इस पर होगा उतना ही चार्ज इस पर होगा, उतना ही चार्ज इस पर होगा, ध्यान रखना। वो चाहे आपसे छः माइक्रोफैराड कैपेसिटर पे चार्ज पूछे, वो आपसे तीन माइक्रोफैराड कैपेसिटर पर पूछे, वो दो माइक्रोफैराड पर पूछे, सीरीज में कनेक्टेड है तो सब पे चार्ज सेम है। और जितना चार्ज इस सर्किट के अंदर होगा ना वही चार्ज होगा, वही चार्ज होगा इन कैपेसिटर के ऊपर। तो क्यू का फॉर्मूला क्या है, क्यू इज इक्वल टू में सी वी, ये होता है क्यू का फॉर्मूला। तो आपको बस यही निकालना है। अब देखो वी, वी तो उसने दे दिया दस वोल्ट। बात करें सी की, सी कितना है, सी, सी है नेट कैपेसिटेंस, टोटल कैपेसिटेंस। तो अब ये सीरीज में कनेक्टेड है ना, सीरीज में कनेक्टेड होते हैं तो सी कैसे निकाल लोगे आप, सी निकालोगे इनको रिवर्स में ऐड करके, मैंने अभी सिखाया था। तो one by C is equal to में वन अपॉन में सी वन प्लस वन अपॉन में सी टू प्लस वन अपॉन में सी थ्री, क्योंकि ये सीरीज में कनेक्टेड है, they are connected in series, तो रिवर्स में ऐड होंगे। तो आपको सी निकालना है, One upon C is equal to में वन अपॉन में सी वन, सी वन कितना है देखो दो माइक्रोफेराड, दो, मैं दस की पावर माइनस छः नहीं लगा रहा क्योंकि सारे माइक्रोफेराड में है, आंसर भी आपका सी जो आएगा वो माइक्रोफेराड में आ जाएगा। प्लस वन अपॉन में सी टू, सी टू की वैल्यू कितनी है, सी टू की वैल्यू तीन माइक्रोफेराड है, थ्री, और सी थ्री कितना दिया वन बाय सी थ्री है सिक्स, ये रहा हमारे पास जो सी थ्री कैपेसिटर है वो सिक्स का दे दिया है। तो चलो यहाँ पर वैल्यू पुट कर देते हैं, कितना आता है देखते हैं। One by C that should be equal to में कैल्शियम आएगा दो तीन छः का, दो तीन छः का एलसीएम हमारे पास सिक्स आ जाएगा, सिक्स, सिक्स एलसीएम आ गया। टू को इससे डिवाइड करोगे कितना आएगा थ्री, लगा दिया। थ्री को इससे डिवाइड करोगे कितना आएगा टू, लगा दिया। सिक्स को इससे डिवाइड करोगे कितना आएगा वन, लगा दिया। तो वन अपॉन में सी इज इक्वल टू में ये कितना हो गया थ्री टू फाइव और वन सिक्स, और ये अपॉन में क्या पड़ा हुआ है सिक्स पड़ा हुआ है। तो ये क्या हो गया सिक्स से सिक्स कैंसिल वन पे, तो one upon C is equal to में वन, और सी कितना आ गया सी, सी आ गया वन। अब ये माइक्रोफेराड में है क्योंकि सारे के सारे कैपेसिटर आपके माइक्रोफेराड में थे, तो सी की वैल्यू आ गई। क्यू निकालना है ना क्यू, तो क्यू का फॉर्मूला क्या है सी इंटू वी, तो सी आया आपके पास वन माइक्रोफेराड, वन यानी कि टेन एच टू पावर में माइनस छः, one into ten S to power minus छः, और वी कितना दे रखा है दस वोल्ट की बैटरी है या फिर दस वोल्ट का सेल, क्योंकि मैंने एक ही बनाया। तो यहाँ से ये आपके पास चार्ज कितना आ जाएगा, देखो चार्ज आ जाएगा आपके पास दस माइक्रोकुलम, माइक्रोकुलम दस माइक्रोकुलम का आपके पास चार्ज आ गया। यही चार्ज इस वाले कैपेसिटर पे होगा, यही चार्ज इस कैपेसिटर पे होगा, यही चार्ज इस कैपेसिटर पे होगा, यही चार्ज पूरे सर्किट में होगा, क्योंकि सर्किट में हर जगह चार्ज क्या रहेगा, सर्किट में हर जगह जो करंट फ्लो करता है वो सेम करंट फ्लो करता है और चार्ज भी उसकी वजह से सब पर सेम ही रहेगा। तो आंसर हो जाएगा टेन माइक्रोकुलम, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। पांच क्वेश्चंस मैंने करा दिए। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर इलेवन से शुरू करेंगे। सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। देखो क्या दे दिया है, एक पोलोथीन का पीस दे रखा है, पोलोथीन का, उसको रब कर दिया वूल के साथ। देखो वूल के साथ रब करेंगे तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होगा। अब वो कहता है is found to have a negative charge of one point six ten S to power में माइनस सिक्स कूलम। ये क्वेश्चन टेंथ के लेवल का है। अगर आप टेंथ क्लास में करंट टेंथ क्लास में आपने चैप्टर नंबर ट्वेल्थ इलेक्ट्रिसिटी पढ़ा है तो आप ये क्वेश्चन कर लोगे, अगर अच्छे से पढ़ा है तो। तो उसने कहा है कि जब मैं पोलोथीन के पीस को वूल के साथ रब करता हूँ तो ये पाया गया कि उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया। किसके ऊपर? पोलोथीन के पीस के ऊपर चार्ज आया। ध्यान रखना, पोलोथीन के पीस के ऊपर चार्ज आया जब उसको वूल के साथ उसने रब किया है। कितना चार्ज आया? One point six ten S to power minus six coulomb आ गया।
वो कहता है charge on electron is 1.6 ten to power minus nineteen coulomb. ना भी बताता, हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज कितना होता है, 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb होता है। तो वो जानना चाहता है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने ट्रांसफ़र हुए हैं, हाउ मच इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र। अब देखो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र कहाँ से कहाँ होंगे, इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है ना। अब यहाँ पर नेगेटिव चार्ज पोलोथीन के ऊपर है, तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हुए हैं पोलोथीन पर। नेगेटिव, वो कहता है कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हुए, पोलोथीन के ऊपर इलेक्ट्रॉन्स आए हैं क्योंकि उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो पोलोथीन पर आए हैं। पोलोथीन पर आया है, कहाँ से आया है, वूल से आया है, वूल से, तो वूल से ट्रांसफ़र होंगे, ये आपको ध्यान में रखना है। तो वूल से ट्रांसफ़र हुए, तो पहला ऑप्शन कहता है कि फ्रॉम वूल टू पोलोथीन इतने, ओके। दूसरे में कहता है पोलोथीन से वूल, पोलोथीन से वूल नहीं जा सकते, अगर पोलोथीन से वूल गए होते तो वूल पर नेगेटिव चार्ज आ जाता, वूल पर नेगेटिव चार्ज आता, तो ये बी ऑप्शन तो कट गया, यहीं पर कट गया, बी ऑप्शन तो है ही नहीं। सी ऑप्शन में कह रहा है वूल से पोलोथीन इतना, और डी ऑप्शन में कहता है कि वूल से पोलोथीन इतना गया। तो हम देखते हैं कितने ट्रांसफ़र हुए। सिंपल सा फॉर्मूला है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालने का, क्या होता है, क्यू इज इक्वल टू में एन मल्टीप्लाइड बाय ई, ये फॉर्मूला होता है। क्यू क्या है, टोटल चार्ज, एन क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ई क्या है, charge on one electron. Q, Q मुझे उसने दे रखा है, देखो चार्ज कितना आया है, इतना चार्ज आया, नेगेटिव चार्ज इतना आया। मैं माइनस साइन नहीं ले रहा, माइनस साइन नहीं ले रहा क्योंकि इलेक्ट्रॉन के ऊपर माइनस ही होता है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर माइनस साइन ही होता है। तो क्यू है वन पॉइंट सिक्स दस की पावर माइनस छः, one point six ten S to power में माइनस सिक्स। एन मुझे निकालना है, एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज मुझे पता है कितना होता है और उसने दे भी रखा है एक पॉइंट छः दस की पावर में माइनस उन्नीस, एक पॉइंट छः दस की पावर में माइनस उन्नीस। देखो ये चार्ज जो आया था नेगेटिव आया था, आप चाहो तो यहाँ पर नेगेटिव साइन लगा सकते हो, पर आपको फिर यहाँ पर भी नेगेटिव साइन लगाना पड़ेगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो चार्ज होता है वो नेगेटिव ही होता है। और फिर क्या होगा, इस माइनस से ये वाला माइनस कट जाएगा, तो बात वही पड़ेगी। तो आपके पास इस एन की वैल्यू निकालनी है ना, तो ये वैल्यू वैल्यू नीचे आ जाएगी इसके, तो ये हो गया one point six into ten S to power में माइनस सिक्स, डिवाइड में क्या आ गया, डिवाइड में हो गया आपके पास one point six into ten S to power में माइनस नाइनटीन। ये आपके पास एन की वैल्यू आ जाएगी। ठीक, वन पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट सिक्स कट गया, ten S to power minus nineteen ऊपर चला गया, ten S to power minus six multiplied by ten S to power में नाइनटीन, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एन की वैल्यू हो जाएगी, ये देखो नाइनटीन है, ये माइनस सिक्स है, मल्टीप्लाइड में बेस से में तो पावर ऐड हो जाती है, तो ये आ जाएगा टेन एस टू पावर में थर्टीन, उन्नीस माइनस छः तेरह। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने ट्रांसफर होंगे, दस की पावर में तेरह, तो दस की पावर में तेरह यही ऑप्शन ट्रांस बचता है। वूल से पोलोथीन हुए हैं क्योंकि पोलोथीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, मतलब पोलोथीन पर इलेक्ट्रॉन आए हैं, तो वूल पर कौन सा चार्ज आ गया होगा, वूल पर पॉजिटिव चार्ज आ गया होगा। तो इसका A is the right answer, इसका ऑप्शन रहेगा हमारे पास ए। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन।
क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या कहता है, देखो दो पॉइंट चार्जेस दे रखे हैं। पॉइंट चार्जेस जो कूलम्स का लॉ लगता है ना वो पॉइंट चार्जेस पर ही लगता है कि आप अपने चार्ज को पॉइंट मानकर चल रहे हो, ठीक है। दो पॉइंट चार्ज दे दिया उसने, एक की वैल्यू दे दी तीन माइक्रोकूलम, क्यू वन की वैल्यू मैं लिख देता हूँ, क्यू वन की वैल्यू उसने दे दी प्लस का तीन माइक्रोकूलम, और दूसरा चार्ज उसने दे दिया माइनस आठ माइक्रोकूलम, क्यू टू उसने दे दिया माइनस आठ माइक्रोकूलम। ये अट्रैक्ट कर रहे हैं each other with a force one newton. Simple सी बात है, देखो एक प्लस है, एक प्लस का चार्ज है, एक माइनस का चार्ज है, अट्रैक्ट ही करेंगे। किस फोर्स के साथ अट्रैक्ट कर रहे हैं? वन न्यूटन के फोर्स के साथ ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। Okay, a charge of plus five microcoulomb is added to each of them. हम प्लस पाँच माइक्रोकूलम का चार्ज ऐड करेंगे ईच ऑफ देम में, मतलब कि दोनों के दोनों, इसको भी आप प्लस पाँच दे दो, इसको भी आप प्लस पाँच दे दो। और वो कहता है कि फोर्स कितना होगा, फोर्स कितना, देखो दोनों को प्लस फाइव देना है, तो जब मैं क्यू वन को प्लस फाइव दूंगा ना, क्यू वन चार्ज को प्लस फाइव दूंगा तो क्यू वन चार्ज चेंज हो जाएगा। इसको मैंने क्यू वन डैश लिख दिया, क्यू वन डैश लिख दिया, क्योंकि जब आप इसको तीन को प्लस फाइव दोगे, जब आप इसे तीन को प्लस फाइव दोगे तो तीन और ये पाँच मिलकर आठ बना देगा, आठ माइक्रोकूलम का हो जाएगा। तो तीन प्लस पाँच मिलकर आठ माइक्रोकूलम बना देंगे, ठीक है। और जब आप इसको प्लस फाइव दोगे, क्यू टू को प्लस फाइव दोगे तो ये चेंज होकर मैंने क्यू टू को क्यू टू डैश लिख दिया, इसको भी आपने प्लस फाइव देना है। उसने साफ साफ लिखा है कि आप चार्ज दे रहे हो प्लस फाइव माइक्रोकूलम का दोनों को, added to each of them, each. तो क्यू टू की value minus eight plus five ये हो गई माइनस का थ्री माइक्रोकूलम, ये क्यू टू डैश हो गया, यानी कि एक हो गया आठ माइक्रोकूलम का और एक हो गया माइनस तीन माइक्रोकूलम का। तो अब इनके बीच में कितना फोर्स लगेगा वो ये जानना चाहता है, वो ये जानना चाहता है कि फोर्स विल बी, फोर्स कितना होगा, कितना फोर्स होगा वो जानना चाहता है। देखो एक तो प्लस का है और एक माइनस का है, तो प्लस माइनस ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे तो अट्रैक्टिव फोर्स लगना है, साफ पता लग गया, अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा, रिपल्सिव नहीं लगेगा। तो बी ऑप्शन तो मेरा वैसे ही कट गया, बी ऑप्शन कट गया, रिपल्सिव लगना नहीं, अट्रैक्टिव लगेगा। अब देखो कितना लगेगा, अगर मैं बात करूं पहले कितना लग रहा था वन न्यूटन का, कैसे, देखो ये हमारे पास फॉर्मूला होता है एफ इज इक्वल टू में K Q one Q two divided by distance का स्क्वायर। अगर मैं पहले की बात करता हूँ, पहले की, पहले लग रहा था मेरे पास वन न्यूटन का फोर्स, मैंने यहाँ पर वन रख दिया। के की वैल्यू मुझे पता है nine into ten power nine होती है, पर मैं रख नहीं रहा। क्यू वन उसने मुझे कितना दिया था, Q one charge, Q one charge उसने मुझे दिया था तीन माइक्रोकूलम का, तीन माइक्रोकूलम का। और क्यू टू चार्ज, देखो माइक्रो है ना तो दस की पावर में माइनस छः यूज़ करना पड़ेगा। और क्यू टू चार्ज कितना दिया था उसने, क्यू टू चार्ज मुझे पहले दे रखा था उसने आठ माइक्रोकुलम का। अब देखो माइनस साइन मैं यूज़ नहीं करूँगा, क्यों नहीं यूज़ करूँगा, क्योंकि उसने पहले ही बोल दिया है अट्रैक्टिव है, वो जो माइनस साइन है ना प्लस माइनस अट्रैक्टिव में खर्च हो गया। आपको चार्जेस का मैग्नीट्यूड लेना होता है, आपको पता होगा यहाँ पे जो चार्जेस हैं उनके साइन नहीं लिए जाते, ये कूलम्स लॉ में आप चार्जेस का मैग्नीट्यूड लेते हो, मैग्नीट्यूड चार्ज के साइन प्लस हो माइनस हो आपको कुछ नहीं देखना, ठीक है। अपोन में डिस्टेंस का स्क्वायर, डिस्टेंस उसने मुझे दिया ही नहीं था, उसने मुझे दिया ही नहीं था, ये इक्वेशन बन रही थी मेरे पास, ठीक है। अब क्या हुआ, अब नया फोर्स लगेगा क्योंकि चार्ज की वैल्यू चेंज हो चुकी है, क्यू वन चेंज हो चुका है क्यू वन डैश में, क्यू टू चेंज हो चुका है क्यू टू डैश में, तो नया फोर्स आएगा, उसको मैंने बोल दिया एफ। के मेरा अभी भी वही रहेगा नाइन इंटू टेन पावर में नाइन। क्यू वन की वैल्यू देखो कितनी होगी अब, अब ज़रा क्यू वन की वैल्यू देखो आठ माइक्रोकुलम हो चुकी है, आठ माइक्रोकुलम यानी कि आठ गुना दस की पावर में माइनस है। इसको मैं शॉर्ट ट्रिक से भी बताऊंगा अभी, शॉर्ट ट्रिक से, अभी तो हम कैलकुलेशन करके निकाल रहे हैं कितना आता है, शॉर्ट ट्रिक से भी बताऊंगा। क्यू टू की वैल्यू कितनी आई, क्यू टू की वैल्यू, क्यू टू की वैल्यू आ गई तीन माइक्रोकुलम, तीन माइक्रोकुलम, तो तीन गुना दस की पावर माइनस छः। डिस्टेंस अभी भी उतना ही है क्योंकि उसने डिस्टेंस को तो चेंज ही नहीं किया, डिस्टेंस को चेंज ही नहीं किया, डिस्टेंस अभी भी उतना ही रहेगा। तो मुझे इस फोर्स की वैल्यू निकालनी है, मैं क्या करूँ, मुझे इस फोर्स की वैल्यू निकालनी है, ये इक्वेशन वन होगी, ये इक्वेशन टू हो गई। आप क्या करो, आप इक्वेशन वन को टू से डिवाइड कर दो, वन को टू से डिवाइड कर दो, क्या होगा ज़रा ध्यान से देखो, वन को टू से डिवाइड करोगे ना, डिस्टेंस स्क्वायर से डिस्टेंस स्क्वायर कट गया, के से के कट गया, दस की पावर माइनस छः से दस की पावर माइनस छः कैंसिल, इस दस की पावर माइनस छः से ये दस की पावर माइनस छः कैंसिल, ये आपके पास ये एट से ये एट कैंसिल, ये थ्री से ये थ्री कैंसिल, क्या बचा, ऊपर से आपके पास कुछ नहीं बचा, नीचे से भी आपके पास कुछ नहीं बचा, तो क्या बन गया ये one upon F which is equal to में वन अपॉन में वन, तो ये वन अपॉन में वन, तो ये फोर्स की वैल्यू कितनी आ गई, फोर्स की वैल्यू फिर से वन न्यूटन आ गई, वन न्यूटन आ गई फिर से फोर्स की वैल्यू। और ये अट्रैक्टिव है, ये क्या है, ये अट्रैक्टिव है क्योंकि एक प्लस का है, एक प्लस का आठ है और एक माइनस का तीन है, तो ये अट्रैक्टिव फोर्स आ गया वन न्यूटन का। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा one newton attractive force, one newton attractive force. इसको मैं शॉर्ट ट्रिक से बताता हूँ, शॉर्ट ट्रिक से आप कैसे कर सकते थे। देखो आपका जो फोर्स होता है ना, फोर्स वो ये होता है के Q one Q two upon में डिस्टेंस का स्क्वायर, ठीक है। उसने चार्जेस के बीच का डिस्टेंस नहीं बदला, चार्जेस के बीच का डिस्टेंस नहीं बदला, पहले एक था तीन का और दूसरा था आठ का, तो यहाँ पर क्यू वन क्यू टू हो रहे हैं, थ्री इंटू एट हो रहे हैं, थ्री इंटू एट, तो three multiplied by eight that is twenty four, ये प्रोडक्ट आया ट्वेंटी फोर। बाद में उसने पाँच का ऐड कर दिया, इसमें पाँच का डाला, ये कितना बन गया, आठ बन गया।
और इसमें पाँच का डाला, ये कितना बन गया, ये माइनस का तीन बन गया, तीन ही ले रहा हूँ, ठीक है, मैग्नीट्यूड ले रहा हूँ। तो ये भी ज़रा देखो, ये भी एट थ्री द ट्वेंटी फोर ही आ रहा है, पहले भी ट्वेंटी फोर था प्रोडक्ट, अब भी ट्वेंटी फोर है, तो जो फोर्स होगा वो चेंज ही नहीं होगा, क्योंकि देखो डिस्टेंस तो बदला नहीं है, चार्जेस के बीच का डिस्टेंस नहीं बदला, के की वैल्यू को भी चेंज नहीं कर रहा, क्योंकि मीडियम चेंज करोगे तभी चार्जेस की वैल्यू, तभी के की वैल्यू चेंज होती है। अगर आप हवा से पानी में चले जाओ, पेट्रोल में चले जाओ, डीजल में चले जाओ, तभी के चेंज होगा, ऐसे के चेंज नहीं होता। मीडियम बदले बिना के चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि के क्या होता है, के होता है आपका, के क्या होता है वन अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, मीडियम चेंज करोगे तभी आपका के चेंज होगा। तो यहाँ पर उसने चार्जेस को भी चेंज नहीं किया, चार्जेस के भी वो मैग्नीट्यूड है वो भी वही है। देखो पहले तीन और माइनस आठ थे और बाद में कितना हो गया, बाद में कितना हो गया, एक प्लस का आठ हो गया और एक माइनस का तीन हो गया, तीन और आठ ही है, ट्वेंटी फोर ही है, तो फोर्स में चेंज ही नहीं आएगा, वही का वही आ गया फोर्स वन न्यूटन। समझ आई बात? चलो क्वेश्चन सेवन्थ हो गया। क्वेश्चन नंबर एट देखो, बहुत सिंपल क्वेश्चन है तो। Force between two stationary charges, जो कूलम्स का लॉ लगता है ध्यान रखना पॉइंट चार्ज के लिए लगता है, स्टेशनरी चार्ज के लिए लगता है। अगर चार्ज मूव करने लग गया ना तो आप कूलम्स लॉ नहीं लगा सकते, ध्यान रखना। जो हम मैग्नेटिज्म के अंदर अलग से पढ़ते हैं ना, तो वहाँ पर कूलम्स लॉ नहीं लगता, क्योंकि कूलम्स लॉ लगता है स्टेशनरी चार्ज के लिए, कूलम्स लॉ लगता है पॉइंट चार्ज के लिए जब चार्ज रुका हुआ है। When placed in a free space is दस न्यूटन, फ्री स्पेस कह लो या हवा में कह लो, जो जो फोर्स लग रहा है ना, फोर्स लग रहा है कहाँ पर, हवा में या फ्री स्पेस में कह लो, फ्री स्पेस, चलो फ्री स्पेस दिया उसने, force in free space, force free space क्या हो गया, वैक्यूम हो गया, वैक्यूम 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 में फोर्स कितना है, दस न्यूटन। वो कहता है अब मैंने चार्जेस को रख दिया रिलेटिव परमिटिविटी फाइव में, ऐसे मीडियम में रख दिया जिसकी रिलेटिव परमिटिविटी, रिलेटिव परमिटिविटी पाँच दे रखी है, फोर्स कितना होगा, जितनी भी रिलेटिव परमिटिविटी दे रखी है ना, फोर्स को उससे डिवाइड कर दो, जितनी भी परमिटिविटी दे रखी है, पाँच दे रखी है ना, बस पाँच से आप डिवाइड करो तो कितना आ जाएगा, दो न्यूटन, दो न्यूटन। क्योंकि आपके पास क्या होता है, देखो अगर आपके पास जो कूलम्स लॉ होता है ना, ध्यान से समझना, वन अपॉन में four pi epsilon naught Q one Q two upon में डिस्टेंस का स्क्वायर, ये होता है, ये होता है वैक्यूम के अंदर। अगर आपके पास परमिटिविटी दे दी जाए, किसी दूसरे मीडियम में रखा जाए और उसकी परमिटिविटी दे दी जाए, तो उसको यहाँ पर हमें एप्सिलॉन आर से मल्टीप्लाइड करना पड़ता है, एप्सिलॉन आर से। या फिर आप दूसरे शब्दों में ये भी कह सकते हो कि जो एप्सिलॉन आर की जो वैल्यू होती है हवा के लिए वन होती है, हवा के लिए क्या होती है, वन। तो ये फॉर्मूला है। अब उसने रिलेटिव परमिटिविटी दे दी पाँच, तो यहाँ पर पाँच आ जाएगा। फोर्स पहले दस लग रहा था ना, दस न्यूटन का फोर्स लग रहा था, उसे रिलेटिव परमिटिविटी से आप डिवाइड कर दो, पाँच से आप डिवाइड कर दो तो दो आ गया, तो दो न्यूटन का फोर्स लग जाएगा। तो बी हमारे पास आ गया टू न्यूटन। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अगर डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं अगले वीडियो में जब अगले ग्यारह से क्वेश्चन शुरू करूंगा ना, उसमें मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा। जो भी क्वेश्चन आपको इस वीडियो में डाउट में रह जाएगा कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं उसी क्वेश्चन को अगली वीडियो में फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा। चलिए, और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है, एक स्टेशनरी चार्ज प्रोड्यूसेस। देखो जो स्टेशनरी चार्ज होता है, जब एक चार्ज रेस्ट में होता है, वो मूव नहीं कर रहा, आराम से कुर्सी पे सोफे पे बैठा है, तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। स्टेशनरी चार्ज हमेशा क्या प्रोड्यूस करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड, ध्यान रखना है। स्टेशनरी चार्ज प्रोड्यूस करता है इलेक्ट्रिक फील्ड। मूविंग चार्ज क्या प्रोड्यूस करेगा, मूविंग चार्ज प्रोड्यूस करेगा magnetic field. Moving charge magnetic field करता है, साथ में इलेक्ट्रिक फील्ड भी जनरेट करेगा। मूविंग चार्ज मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों जनरेट करता है, ठीक है। और जो आपका एक्सेलरेटिंग चार्ज होता है ना, वो आपकी मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड करता है, ऑस्किलेटिंग, ऑस्किलेटिंग मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करता है। तो स्टेशनरी चार्ज सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको ध्यान में रखना है, डायरेक्ट आपसे पूछा जा सकता है इलेक्ट्रिक फील्ड। अब देखो क्या कह दिया क्वेश्चन नंबर टेंथ में, क्या कह रहा है वो, एक प्रोटॉन है और एक इलेक्ट्रॉन है, आपने उनको यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक, आपने उन्हें यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में, आ, ओके, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया। यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू हर जगह सेम रहेगी। इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू अगर दस है तो दस, बीस है तो बीस, पचास है तो पचास, किसी भी पॉइंट पे चला जाओ इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू किसी पॉइंट पे डिफाइन होती है और हर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड सेम रहेगी। इसको यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं। यूनिफ-, इलेक्ट्रिक फील्ड की यूनिट याद रखनी है आपको न्यूटन पर कूलम, न्यूटन पर कूलम, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का जो फॉर्मूला होता है ना वो फोर्स अपॉन में चार्ज होता है, ध्यान में रखना, क्वेश्चन आ सकता है एक नंबर का। तो वो क्या जानना चाहता है यहाँ पर, वो क्या कह रहा है कि हमने प्रोटॉन को और इलेक्ट्रॉन को यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रख दिया है। ए ऑप्शन में कहता है जो इलेक्ट्रिक फोर्स लगेंगे उन पर इक्वल लगेंगे, जो मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्सेज होंगे वो इक्वल होंगे, एक्सेलरेशन इक्वल होंगी या मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन इक्वल होगी। देखो फोर्स की बात कर रहा है, फोर्स की और एक्सेलरेशन की बात कर रहा है। अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करूँ तो ये होता है फोर्स अपॉन में चार्ज, फोर्स अपॉन में चार्ज, और फोर्स किसके बराबर होगा, क्यू मल्टीप्लाइड बाय ई के बराबर होगा। देखो एक है इलेक्ट्रॉन एक है प्रोटॉन, एक इलेक्ट्रॉन है और एक है प्रोटॉन, दोनों के ऊपर चार्ज सेम रहता है और दोनों को सेम इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा गया। तो होगा क्या, मान लो इलेक्ट्रॉन के ऊपर, मान लो प्रोटॉन, प्रोटॉन की बात करता हूँ, प्रोटॉन के ऊपर अगर दस न्यूटन का फोर्स लग रहा है ना, या फिर आप चलो वैल्यू भी नहीं देता, प्रोटॉन के ऊपर जितना फोर्स लगेगा इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉन के ऊपर भी उतना ही फोर्स लगेगा। क्यों? क्योंकि चार्ज दोनों के सेम है। फ़र्क कहाँ रहेगा? फ़र्क ये रहेगा अगर प्रोटॉन पर इस डायरेक्शन में फोर्स है तो इलेक्ट्रॉन पर इस डायरेक्शन में फोर्स होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि जो चार्ज होता है ना प्रोटॉन का पॉजिटिव होता है, इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव। जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन के ऊपर फोर्स होगा प्रोटॉन के अपोजिट डायरेक्शन में होगा, प्रोटॉन पर अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा। मतलब फोर्सेस की जो वैल्यू होगी ना वो बराबर होगी, मतलब वो मैग्नीट्यूड बराबर होगा। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन जाएगा ना, राइट ऑप्शन जो मैग्नीट्यूड होगा ना, magnitude of the forces acting on them will be equal. क्यों? क्योंकि जो फोर्स होता है वो charge multiplied by electric field के बराबर होता है। इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों की सेम है, दोनों को सेम इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा गया है। प्रोटॉन के ऊपर चार्ज प्लस क्यू है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज माइनस क्यू है। फोर्स की वैल्यू तो सेम होगी पर डायरेक्शन अपोजिट आएगी। अब बच्चों को कंफ्यूजन रहता है कि जब फोर्स सेम है तो एक्सेलरेशन सेम क्यों नहीं है। एक्सेलरेशन दोनों की सेम नहीं हो सकती, दोनों में एक्सेलरेशन सेम नहीं आएगी क्योंकि दोनों के मासेज अलग अलग हैं। क्योंकि हम, हम क्या पढ़ते हैं, हमारे पास फॉर्मूला होता है ना, force is equal to mass multiplied by acceleration. Simple सी बात अगर मैं कहता हूँ कि ये दो बॉडी है, ये दो बॉडी है, इन दोनों पर मैं सेम फोर्स लगा रहा हूँ, इस पर भी मैंने 10 न्यूटन का फोर्स लगाया, इस पर भी मैंने 10 न्यूटन का फोर्स लगाया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के ऊपर जो फोर्स की वैल्यू है ना वो सेम है, ठीक है। यहाँ पर इसको मैंने ले लिया टू के जी, एक का मास टू के जी, एक का मैंने फाइव के जी। तो अगर मैं इसकी बात करता हूँ, इसकी, तो इस बॉडी पर एक्सेलरेशन कितनी आएगी, फोर्स अपॉन में मास, यानी कि 10 अपॉन में 2, ten divided by two, five, five metre per second square इसकी एक्सेलरेशन आ रही है। और अगर मैं इस बॉडी की बात करूँ, इस बॉडी का मास पाँच के जी है, तो इस बॉडी पर फोर्स अपॉन में mass that is two, two metre per second square की एक्सेलरेशन आएगी। तो एक्सेलरेशन देखो अलग अलग आएगी, किसी बॉडी पर फोर्स लगाओगे, देखो चार्ज इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पर फोर्स लग बराबर रहा है पर अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, इसलिए बी ऑप्शन होगा एक्सेलरेशन इक्वल नहीं होगी। इलेक्ट्रॉन का मास अलग होता है, प्रोटॉन का मास अलग होता है। इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है, nine point one into ten S power में माइनस थर्टी वन के जी, इतना होता है कुछ। और उसके पास प्रोटॉन के ऊपर कितना होता है, प्रोटॉन के ऊपर one point six four ten S power में minus twenty seven, one point six four into ten S power में माइनस ट्वेंटी सेवन के जी, कुछ ऐसे रहता है। तो इलेक्ट्रॉन आपका हल्का होता है, प्रोटॉन आपका भारी होता है, ठीक है। चलिए ये हमारे 10 क्वेश्चंस हो गए। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से 10 क्वेश्चंस करेंगे। टोटल मैं आपको इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड इस पर 10, टोटल मैं 100 क्वेश्चंस कराऊंगा और कॉन्सेप्ट को साथ लेके चलता हुआ। जो भी डाउट होगा कमेंट बॉक्स में बताओ, अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.